नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Ki Baat, आपके साथ मैं हूं Manak Gupta. Rashtra Ki Baat में आज विधानसभा चुनाव से लोकसभा चुनाव के बीच क्या होगा और congress पार्टी की रणनीति क्या है, इंडिया गठबंधन क्या विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद लोकसभा चुनाव के लिए सीटों का बंटवारा आराम से कर लेगा? जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी रणनीति क्या होगी इंडिया गठबंधन के अंदर सीटों के बंटवारे में, क्योंकि एक बहुत अहम फैक्टर होने वाला है लोकसभा चुनाव के लिए। congress की रणनीति क्या है? क्या विधानसभा चुनाव जीतने के बाद from a power of strength, यानी अपना दम दिखाकर न सिर्फ bjp को बल्कि इंडिया गठबंधन के सहयोगियों को congress शक्ति प्रदर्शन करने के बाद सीटों के बंटवारे में जाना चाहती है क्या? ये सारे के सारे फैक्टर्स पर आज Rashtra Ki Baat में हम बहस करेंगे। सबसे पहले जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, कहना चाह रहा हूं, उसको जरा दिखाता भी हूं ग्राफिक्स पे। सवाल यह है कि congress पार्टी ने अब अपना गियर थोड़ा सा बदला है क्या? और वो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हाल के दिनों में आपने देखा होगा असेंबली इलेक्शन में चाहे प्रचार हो, चाहे मुद्दे उठाना हो, या फिर बाकी इंडिया गठबंधन के घटक दलों से सीटों का समझौता हो, या और तमाम चीजें हो, congress पार्टी फ्रंट फुट पर खेल रही है। गारंटीज देखिए, बिल्कुल वही ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मूला है जिस पर हिमाचल और कर्नाटक में जीत हासिल की, एक के बाद एक वही फॉर्मूला इन सारे चार पांच राज्यों में भी congress पार्टी अपना रही है। फिर इसकी वजह यह भी है, congress पार्टी को एहसास है कि इन पांच राज्यों में अच्छा प्रदर्शन होने वाला है, ऐसा congress को लगता है, और इसीलिए congress पार्टी इंडिया गठबंधन का जो सीटों का बंटवारा है उस पर अभी बात नहीं करती। शायद अंदर रणनीति यह है कि पहले हम इन पांच असेंबली इलेक्शंस में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और उसके बाद इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे पर आराम से चर्चा कर लेंगे। तभी congress बार बार कहती है लोकसभा चुनाव के लिए वो गठबंधन हुआ था। लेकिन सवाल फिर वो भी उठता है कि असेंबली इलेक्शंस में जो छोटे दल नाराज हो रहे हैं, क्या वो बाद में मान जाएंगे? खैर, congress के सामने इंडिया गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर चुनौतियां भी आने वाली हैं। जैसे यूपी में क्या होगा, वहां पर कई दल हैं, वहां पर इंडिया गठबंधन कैसे चलेगा। फिर बिहार में सीटों का बंटवारा congress पार्टी और उनके सहयोगी कैसे करेंगे, वहां ज्यादा मुश्किल नहीं मानी जाती है क्योंकि वहां पहले से एक सरकार चल रही है सबकी। फिर बंगाल, वहां बड़ी चुनौती होगी, ममता बनर्जी से कैसे निपटेंगे।
फिर आम आदमी पार्टी दिल्ली और पंजाब में क्या कोई बात बन पाएगी? केरल में लेफ्ट के साथ तो फाइट तय है, वो फ्रेंडली फाइट होगी या क्या होगा? फ्रेंडली तो हो ही नहीं सकती जब आमने सामने की लड़ाई होगी। फिर महाराष्ट्र महाविकास अघाड़ी है, वहां पर बड़ा भाई कौन होगा, यह भी एक सवाल आएगा। तमिलनाडु डीएमके कितनी सीटें देगा और क्या congress की असेंबली इलेक्शन जीतने के बाद बार्गेनिंग पावर तमिलनाडु में भी बढ़ जाएगी क्या? जम्मू कश्मीर भी एक इंपॉर्टेंट स्टेट होने वाला है इस बार, वहां नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के साथ किस तरह के निगोशिएशन होंगे? और झारखंड भी एक ऐसा स्टेट है जहां पर रीजनल पार्टी से बार्गेनिंग में, जिसे मोल भाव कहते हैं हिंदी में, उसमें दो दो हाथ सीट बंटवारे को लेकर congress पार्टी को करने पड़ सकते हैं। अब जरा यूपी पर आते हैं, क्योंकि priyanka gandhi हाल में काफी एक्टिव हुई हैं। अजय राय को congress का अध्यक्ष बनाया, उसके बाद से आप देख रहे होंगे यूपी में भी congress पार्टी फ्रंट फुट पर खेल रही है। शायद congress पार्टी को एहसास है कि अब भारत जोड़ो यात्रा के बाद जो मुस्लिम वोट congress पार्टी से दूर चला गया था पिछले 10 साल में, वो congress के साथ आ रहा है। इसीलिए यूपी में congress पार्टी की रणनीति बहुत साफ है। वहां मुस्लिम समुदाय को यह संदेश देना कि अगर bjp को कोई टक्कर दे रहा है राष्ट्रीय स्तर पर, वो हम हैं। और लोकसभा का चुनाव तो होता ही है दिल्ली की कुर्सी के लिए। फिर congress दरअसल पिछले चुनावों को अगर प्रदर्शन देखें, उसमें मुस्लिम वोट समाजवादी पार्टी के साथ उत्तर प्रदेश में गया था। congress पार्टी की रणनीति इस बार यह भी है कि किसी तरह उस मुस्लिम वोट को अपनी तरफ किया जाए जो पहले congress के साथ होता था। इसीलिए तीन चार कदम congress पार्टी ने यूपी में ऐसे उठाए हैं जो उस वोट बैंक की तरफ सीधे सीधे अपील करते हैं। ये देखिए, जैसे मैं दिखा रहा हूं, इमरान मसूद आए, फिर नवाब अहमद हमीद आए, फिर जैसे मैंने कहा congress के अध्यक्ष अजय राय आजम खान से मिलने पहुंचे। तो तमाम संदेश मुस्लिम समुदाय को भी congress पार्टी यूपी में दे गई है। एक जरा आंकड़ा भी आपको दिखाता हूं कि क्यों उत्तर प्रदेश में इस बार आ, मुस्लिम फैक्टर बहुत अहम होने वाला है। आपको पता ही है, लगभग चार करोड़ के आसपास मुसलमान हैं उत्तर प्रदेश में, जो कि आबादी का उन्नीस बीस फीसदी बनता है यूपी का। अगर पिछले कुछ चुनावों को देखें तो 143 विधानसभा सीटों पर मुस्लिम वोटर अहम हो जाते हैं। सत्तर सीटों पर बताते हैं बीस से तीस फीसदी मुस्लिम आबादी है। छत्तीस सीटों पर मुस्लिम प्रत्याशी जीतते आए हैं, मैं असेंबली इलेक्शन की बात कर रहा हूं। एक सौ सात सीटों पर मुस्लिम वोटर डिसाइडिंग फैक्टर होता है। और रामपुर आपको पता ही है, वहां सबसे ज्यादा मुसलमान है, करीब आधी आबादी वहां मुस्लिम समुदाय की है। इसीलिए आजम खान फैक्टर, अजय राय क्यों मिलने गए आजम खान से? अगर दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव देखें तो उसमें आपको समझ आएगा, उत्तर प्रदेश में करीब तिहत्तर परसेंट, तिहत्तर फीसदी मुस्लिम वोट समाजवादी पार्टी के साथ गया था, congress को चौदह परसेंट मिला था, bjp को भी आठ परसेंट वोट मुस्लिम समुदाय का मिला था। और अगर पूरा नतीजा एक बार आपको दिखा दूं दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव का, वो भी जरा देख लीजिए। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बासठ सीटें bjp ने जीती थी, फिर बीएसपी को दस मिली थी, समाजवादी पार्टी को पांच मिली थी, congress को एक सीट मिली थी, पर congress को यूपी में छह पॉइंट तीन एक, साढ़े छह परसेंट के आसपास वोट भी मिला था। तो ये अहम आंकड़े सिर्फ आपको समझाने के लिए कि congress पार्टी की रणनीति इन असेंबली इलेक्शंस के बाद, पांच स्टेट के इलेक्शंस के बाद क्या इशारा करती है। rashtra ki baat में आज का सवाल इसीलिए आपकी स्क्रीन पर जो आ रहा है वो ये है। सवाल बड़ा सीधा है, क्या राज्य जीतकर इंडिया में दम दिखाना चाहती है congress? और दूसरा सवाल, यूपी में प्रियंका की रणनीति आखिर क्या है? आज rashtra ki baat में मेरे साथ congress की तरफ से।